दोस्तों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप देख सकते हैं, आज मैं आपके लिए महत्वपूर्ण अपडेट लेकर आ चुका हूँ क्लास फिफ्थ और एट्थ वालों के लिए। मध्य प्रदेश बोर्ड परीक्षा कक्षा पाँचवीं और आठवीं की जो डेट थी वो चेंज हो चुकी है। देख सकते हो आप सभी। कक्षा पाँचवीं और आठवीं की वार्षिक परीक्षा सत्र 2022-23 हेतु संशोधित समय सारणी जारी करने हेतु। मतलब कहने का अर्थ ये है कि आपकी जो वार्षिक परीक्षा की जो डेट थी उसमें संशोधन किया है। देखिए, मैं पूरा आपको पढ़ के बता रहा हूँ, आपको अच्छे से याद रखना है और लिख लेना है। आपका टाइम टेबल भी बताऊंगा मैं, पाँचवीं और आठवीं वालों का टाइम टेबल पूरा देखने को मिलेगा आपको अभी। देखिए, विषय अंतर्गत लेख है कि संदर्भित पत्रानुसार प्रदेश की समस्त शासकीय मान्यता प्राप्त और अशासकीय अनुदान प्राप्त शालाओं तथा डाइस कोड प्राप्त मदरसों में अध्ययनरत पाँचवीं व आठवीं के छात्रों की वार्षिक परीक्षा सत्र 2022-23 हेतु समय सारणी में आंशिक संशोधन किया गया है। मतलब कुछ बदलाव उसमें किया गया है। तो आइए मैं बताता हूँ आपको पूरा कि क्या बदलाव किया गया है। ठीक है, तो देखिए आपको कब से लेकर के तो कब तक एग्ज़ाम है आप लोगों की, कौन कौन सी डेट को है। चलिए मैं बताता हूँ आपको अभी, आप नोट कर लीजिएगा सारी डेट और पाँचवीं और आठवीं दोनों। देख सकते हैं आप, ये मोबाइल को आप रोटेट करके देख लेना कि कौन सी डेट को कौन सा पेपर है आपका। 25 तारीख शनिवार के दिन आपको याद रखना है, कक्षा पाँचवीं वालों का प्रथम भाषा हिंदी विशिष्ट, अंग्रेजी, उर्दू और मराठी। आठवीं का विज्ञान का पेपर है 25 तारीख को। उसके बाद 27 तारीख को पर्यावरण है कक्षा पाँचवीं वालों का, और आठवीं का है सामाजिक विज्ञान। 27 तारीख के बाद 29 तारीख के दिन 29 मार्च को दिन बुधवार सामान्य अंग्रेजी है, अंग्रेजी माध्यम को छोड़कर, अथवा सामान्य हिंदी है जिनकी प्रथम भाषा अंग्रेजी है। और इसके अलावा आपको याद रखना है आठवीं वालों की हिंदी विशिष्ट है, अंग्रेजी, उर्दू, मराठी है प्रथम भाषा। इसके बाद 31 तारीख के दिन शुक्रवार के दिन आपको सामान्य उर्दू, हिंदी और अन्य अतिरिक्त भाषा कक्षा पाँच वाले के लिए। आठवीं वालों को याद रखना है द्वितीय भाषा जैसे सामान्य अंग्रेजी, सामान्य हिंदी। ठीक है, इसके बाद में ये आपको याद रखना है, देख सकते हो आप, शनिवार 1 अप्रैल पाँचवीं वालों की छुट्टी रहेगी और उसके बाद में आठवीं वालों की 1 अप्रैल के दिन जो परीक्षा रहने वाली है वो ये रहेगी तृतीय भाषा, जिसमें संस्कृत आती है, सामान्य हिंदी, उर्दू, मराठी, उड़िया, पंजाबी जो भी आपकी है।
ये आठवीं वालों के लिए। और उसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है सोमवार चार, देखिएगा तीन अप्रैल के दिन कक्षा पाँचवीं का गणित अथवा संगीत का पेपर रहेगा और कक्षा आठवीं का भी गणित अथवा संगीत का रहेगा। अगर ये पीडीएफ आपको चाहिए तो Mains Education का जो टेलीग्राम चैनल है उस पर हम अपलोड कर देंगे, तो वहाँ पर आप जाकर देख सकते हो।